नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा मकर सूर्य पंद्रह एक से लेकर पंद्रह दो के बीच में जिनका Birth है उनकी बात कर रहे हैं, उनकी चर्चा कर रहे हैं। और ये समय रहेगा पंद्रह तीन से लेकर पंद्रह चार दो हज़ार तेईस के लिए, थर्टी डेज के लिए प्रिडिक्शन करेंगे। जिनका भी सूर्य मकर राशि का है, मतलब दस नंबर का आपका सूर्य है, अगर वो समझ में नहीं आता तो अगर आपका जन्म पंद्रह एक से पंद्रह दो के बीच में हुआ है, कोई भी साल हो, कोई भी जेंडर हो, फिर भी यहाँ ये वीडियो आपको लागू पड़ेगा। तो यहाँ पंद्रह एक से लेकर पंद्रह दो के बीच में जो Birth हुआ है वो मकर सूर्य लेके आए हुए हैं। जैसे चंद्र कुंडली होती है वैसे ही सूर्य कुंडली भी इतनी इंपॉर्टेंस दिया जाता है। कुंडली को देखने के लिए तीन तरीके से कुंडली देखी जाती है, जन्म कुंडली, चंद्र कुंडली और सूर्य कुंडली। इस हिसाब से देखने के बाद फलादेश किया जाता है, प्रिडिक्शन किया जाता है। लेकिन जितना समय का अभाव है इतने हिसाब से हम हमारे हिसाब से आपको प्रयास करते हैं बताने के लिए। तो यहाँ जो भी मकर सूर्य वाले हैं, जो मैंने बताया आपको पंद्रह एक से पंद्रह दो के बीच में Birth है, तो उनके लिए थर्टी डेज का जो प्रिडिक्शन है ये मार्च और अप्रैल, पंद्रह दिन मार्च के लास्ट के और पंद्रह अप्रैल के पहले पंद्रह दिन, तो उसके बारे में बात करेंगे। मकर राशि बहुत ही प्रॉब्लम, समस्या से जूझ रही है। अभी भी घर में वाद विवाद झगड़े, मतलब सॉरी मकर सूर्य वाले बहुत ही प्रॉब्लम समस्या आपको फेस करने को मिल रही है। बिजनेस पूरा ठप हो गया, कामकाज में कुछ आउटपुट नहीं आ रहा है, जॉब हाथ से चली गई है, समस्या जैसे कि वैसे अभी आपके सामने खड़ी हुई है। और जो लास्ट तीन साल गए, दो साल, उसमें तो आपने काफ़ी प्रॉब्लम देखे हुए हैं, काफ़ी आपको हेल्थ के इश्यू आए, जॉब के इश्यू आए, कामकाज के इश्यू आए, काफ़ी हद तक आपको आपके लाइफ पार्टनर से भी इश्यू आपको देखने को मिले। लाइफ पार्टनर के साथ डिवोर्स भी हो गया, बहुत से लोगों का लाइफ पार्टनर से मतभेद हो गया, मनभेद हो गया, एक दूसरों के बीच में इतनी दूरियां हो गई कि अभी पास आना मुश्किल हो गया है। लेकिन कहीं ना कहीं अभी कुछ मूवमेंट ऐसी है जो पहले एटमॉस्फेयर था उससे अभी थोड़ा चेंजेस लग रहा है, थोड़ा कहीं ना कहीं आपको उम्मीद की किरण नज़र आ रही है कि भाई कहीं से काम बन सकता है, कहीं से अभी अपना कुछ ना कुछ अच्छा होने वाला है। तो यहाँ जो थर्टी डेज का पीरियड रहेगा, सबसे पहला जो शनि यहाँ चल रहे थे लंबे टाइम से सूर्य के ऊपर, वो निकल के अभी आपके सेकेंड हाउस में आ गए। ये अब अपने लिए बहुत अच्छा प्लस पॉइंट है, अच्छा राजयोग बना हुआ है। जितने भी मकर सूर्य सूर्य कुंडली को इम्पोर्टेंस भी दिया ही जाएगा जितना चंद्र कुंडली को दिया जाएगा, क्योंकि पूरी भृगु संहिता जो है वो सूर्य कुंडली के ऊपर बनाई गई है, उसके ऊपर लिखी गई है। तो यहाँ सूर्य आपका मकर है, तो ये आपने देखा हुआ है तीन साल कितने भारी गए आपके। और लास्ट के जो अभी अप्रैल महीने के बाद तो पूरा समझिए घर के अंदर वाद विवाद झगड़े चालू है, माइग्रेशन करना पड़ा, घर छोड़ के जाना पड़ा, ऑफिस छोड़नी पड़ी, भाड़े के घर में रहना पड़ रहा है। अभी भाड़े के घर में रहने की सिचुएशन आ गई है, भाड़े की ऑफिस में बैठना पड़ रहा है, भाड़े की दुकान में बैठना पड़ रहा है, वैसी सिचुएशन यहाँ आपको नज़र आ रही है। यहाँ तीन प्लैनेट्स सूर्य, गुरु और बुध यहाँ भ्रमण करेंगे गोचर में, और शुक्र यहाँ बैठेगा, मंगल यहाँ मिथुन राशि में बैठेगा, फिर बुध यहाँ 30 तारीख को आ जाएगा, 30 मार्च को। और जैसे बुध यहाँ आएगा तो आपका बुध और मंगल का परिवर्तन होगा। ये बुध और मंगल का परिवर्तन आपको 30/4 तक देखने को मिलेगा। तो यहाँ आपको क्या प्रिकॉशन लेने हैं? सबसे पहले यहाँ आपको घर में वाद विवाद बढ़ सकते हैं, घर में मतभेद बढ़ सकता है, मनभेद बढ़ सकता है, कहीं ना कहीं समस्या प्रॉब्लम ज़्यादा क्रिएट हो सकती है इस टाइम के अंदर। इस टाइम में आपको खूब शांति, संयम, धीरज से काम लेना है, बहुत ही अपने माइंड को कूल रखना है, क्योंकि यहाँ मंगल आ जाएगा, ऑलरेडी यहाँ राहु बैठा हुआ है और बुध यहाँ आ जाएगा। हालांकि बुध अपनी स्वग्रही राशि में जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं वो आपको नुकसान कर सकता है, क्योंकि वो सिक्स्थ हाउस में जाएगा। तो दुश्मन अभी आपके विरोध में आ सकते हैं, दुश्मन आपके ऑपोजिशन में आ सकते हैं। यहाँ मंगल राहु भाई बहनों से वाद विवाद बढ़ सकते हैं, भाइयों के साथ अपने खून के रिश्ते में कमी आ सकती है, बहनों के साथ आ सकती है, कौटुंबिक वाद विवाद झगड़े यहाँ बढ़ सकते हैं। प्रॉपर्टी का ध्यान रखें, प्रॉपर्टी हाथ से जा सकती है, प्रॉपर्टी में कोई हादसा बन सकता है, कोई ना कोई ऐसी समस्या आ सकती है जिससे आपको काफ़ी प्रॉब्लम समस्या फेस करने को मिल सकती है। इसलिए यहाँ मंगल राहु साथ में, ऑलरेडी यहाँ शुक्र बैठा है, शुक्र यहाँ 6 अप्रैल को वृषभ में आएगा, तब तक आपको पूरी शांति, संयम, धीरज से काम लेना है। मंगल भी जब, जब तक बुध यहाँ से निकलेगा नहीं 30/4 तक, तभी भी आपको शांति रखनी है। इसलिए यहाँ शांति रखने वाला टाइम है। Precaution is better than cure, क्योंकि आप देख रहे हो कि कुछ भी सही नहीं हो रहा है, लंबे टाइम से प्रॉब्लम समस्या से आप फेस कर रहे हो, घिरे हुए हो। तो ये एक आपके लिए अभी देख के चलने वाला टाइम है। जब टाइम आएगा अच्छा तो हम आपको सामने से बोलेंगे अच्छा टाइम है, आप डेयरिंग कीजिए, आगे बढ़िए और खूब प्रगति कीजिए। लेकिन अभी टाइम बचने का है, बस मामूली टाइम है। जब 20/4 को गुरु यहाँ से निकलकर मेष में आ जाएंगे, तब अपनी सिचुएशन में काफ़ी हद तक समस्या प्रॉब्लम कम होते जाएंगे। लेकिन अभी भी ये जो मैंने आपको बताया, ये टाइम थोड़ा डरने का है, प्रिकॉशन लेने का है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ केतु भी चल रहा है सप्तम स्थान में, सूर्य भी यहाँ मकर राशि में, जैसे तैसे शनि यहाँ से निकले हैं, तीन साल से शनि बैठे थे तो कोई काम ही नहीं हो रहा था, और ऊपर से समस्या, बदनामी, अपयश, कोर्ट कचहरी, ये सब लफड़ों में से बाहर नहीं आए, गवर्नमेंट के लफड़े आपके ऊपर आ गए, काफ़ी काफ़ी हद तक आपको समस्या देखने को मिली, कौटुंबिक वाद विवाद, पत्नी से, हस्बैंड से, वाइफ से, तो ये सब समस्या आप देख रहे थे। लेकिन जैसे मैंने बताया कि ये टाइम में आपको एक खाली ये प्रिकॉशन लेने हैं, बस ये टाइम आपका निकल गया, फिर आगे आपको इतनी समस्या नहीं आएगी, फिर आपके दिन सुधरने लगेंगे, फिर आपके दिन में काफ़ी चेंजेस आएंगे। जब गुरु बीस चार को मीन में से निकलकर यहाँ मेष में आएंगे, तब जो भी है अपना हिसाब किताब धीरे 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 आगे बढ़ने लगेगा और उसमें क्लियरेंस आएगा और आपको उसमें अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसलिए थोड़ा शांति रखिए, संयम रखिए। काफ़ी काफ़ी टाइम से आप प्रॉब्लम समस्या से जुड़ रहे हैं। भाई बहनों से, छोटे भाई बहनों से अभी मेन ध्यान रखना, उसमें ही काफ़ी अभी समस्या प्रॉब्लम आ सकते हैं, उनके साथ आपके मतभेद मनभेद बढ़ सकते हैं अभी। इसलिए अभी कोई भी चर्चा ज़्यादा करनी नहीं है, खाली उसको ऊपर नीचे करके भेज देना है या ऊपर नीचे करके उसको थोड़ा आगे लेके जाना है। पड़ोसियों से ध्यान रखिए, पड़ोस पड़ोसियों से भी विवाद विवाद बन सकते हैं। विदेश जाने के जो इच्छुक भाई बहन हैं वो अभी विदेश की यात्रा करने वाले हैं। ये टाइम के अंदर पंद्रह तीन से पंद्रह चार के बीच में विदेश यात्रा हो सकती है, आपको वीज़ा लग सकता है, आपकी एकदम से उड़ान भर सकते हो और आउट ऑफ कंट्री जा सकते हो। अच्छे रहो, बढ़िया रहो, खूब आगे बढ़ो।